नमस्कार साथियों, नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर के एक बड़ी अब अपडेट मिल रही है। बात करेंगे हाई कोर्ट से प्राथमिक शिक्षक भर्ती पर एक बड़ी खबर देखने को मिल रही है। जितने लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा डियर। आपकी स्क्रीन पर डियर आप देख सकते हैं nayi prathmik shikshak bharti से जुड़ा एक मामला है उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का। जैसा कि आप जानते हैं कि इस भर्ती प्रक्रिया में आरक्षण की विसंगतियों को लेकर के मामला माननीय कोर्ट में लंबित है और इलाहाबाद की जो खंडपीठ है लखनऊ, उसने अड़सठ सौ की जो सूची थी आरक्षण की विसंगतियों को लेकर के पूरी तरीके से उसको रद्द कर दिया था और शिक्षक भर्ती को रिविजिट करने का आदेश दे दिया था। इसी क्रम में एक नई याचिका लगाई गई थी जिसमें ये बातें मेंशन की गई थी कि जो आरक्षण का घोटाला हुआ है वो दरअसल अड़सठ सौ सीटों पर नहीं बल्कि उन्नीस हज़ार सीटों पर हुआ है। इसी को लेकर के कहीं ना कहीं आने वाली उनतीस मई को इलाहाबाद हाई कोर्ट में इस केस की सुनवाई होने जा रही है। आप देख सकते हैं उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले से जुड़ी उन्नीस हजार सीटों पर हुए चयन में एकल पीठ के फैसले को आरक्षण के मुद्दे पर चुनौती देने वाली विशेष अपील पर इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ पीठ में अब उनतीस मई को सुनवाई होगी। न्यायमूर्ति राजन राय और न्यायमूर्ति मनीष कुमार की खंडपीठ ने बृहस्पतिवार को यह आदेश खुद को आरक्षण पीड़ित बचाने वाले तेरह अभ्यर्थियों की अपील पर किया है। जैसा कि आप जानते हैं कि सरकार डबल बेंच नहीं गई है, लेकिन फिलहाल जो अभ्यर्थी हैं वो लगातार पीड़ित हैं क्योंकि उनको नियुक्ति पत्र नहीं मिल पा रहा है। वो लगातार माननीय कोर्ट का दरवाजा खटखटा रहे हैं और उन्नीस हजार सीटों पर जो आरक्षण का मुद्दा है इस पर फिलहाल उनतीस मई को सुनवाई होगी। यहाँ पर साफ साफ मेंशन किया गया है कि जो ओवरलैपिंग है वो नहीं कराई गई है, बल्कि जो कैटेगरी का आरक्षण का लाभ है वो नहीं दिया गया है। जबकि लखनऊ खंडपीठ ने ये कहा था कि आरक्षण सिर्फ एक ही बार मिलेगा, चाहे आप कैटेगरी में ले लीजिए चाहे आप नियुक्ति प्रक्रियाओं में ले लीजिए। फिलहाल देखने वाली बात होगी, दिलचस्प मोड़ पर ये उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती चल रही है क्योंकि तीन साल से इसमें विवाद कभी कम नहीं हुए। एक अंक वालों को भी नियुक्ति पत्र का इंतजार है और वहीं आरक्षण की विसंगतियों में जो उलझे अभ्यर्थी हैं उनको भी अपनी जो नियुक्ति पत्र का वो लगातार इंतजार है। डियर उनतीस मई को फिलहाल इस केस की जो सुनवाई होने जा रही है। हाई कोर्ट ने राज्य सरकार से पूरी तरीके से जानकारी मांगी है, डाटा तलब किया है। सरकार अब अपना किस प्रकार से पक्ष रखेगी ये आने वाली उनतीस मई की सुनवाई पर डिपेंड करेगा। बात कर लेते हैं अगली खबर की, तो अगली खबर आप देख सकते हैं प्रयागराज में होगा शिक्षा सेवा चयन आयोग के मुख्यालय का प्रस्ताव। ऐसा बना करके प्रस्ताव फिलहाल मुख्यमंत्री जी के पास तक भेज दिया गया है और उम्मीदें काफी ज्यादा बढ़ गई हैं कि जून के प्रथम सप्ताह में जैसे ही कैबिनेट की मीटिंग होगी नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को हरी झंडी मिल जाएगी। फिलहाल जो इसका हेडक्वार्टर है उसको लेकर के अभी जद्दोजहद चल रही है कि इसका हेडक्वार्टर इलाहाबाद में बनाया जाए या लखनऊ में बनाया जाए। फिलहाल जो बारह सदस्यीय टीम है इन्होंने जो अपना प्रस्ताव है वो प्रयागराज को लिख कर दे दिया है। अब देखने वाली बात यह होगी कि हेडक्वार्टर इसका प्रयागराज में बनता है, आखिरकार जो हरी झंडी है नए शिक्षा सेवा चयन आयोग पर वो कब लग पाती है। डियर उम्मीद करता हूँ वीडियो क्लियर हुआ होगा। कोई सवाल रह गया है कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा।
इसी तरह की सटीक और ऑथेंटिक अपडेट से पल पल के लिए जुड़े रहने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। फिर मिलेंगे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, लव you guys, Vande Mataram.